नमस्ते दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि back paper form fill up कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको जो आपने रेगुलर फॉर्म फिलअप किया हुआ होगा, वो जो रजिस्टर करके करता है, तो उसमें जो ईमेल यूज़ किया था, उसमें जो पासवर्ड क्रिएट किया था, उसी से यूज करके आपको ये लॉगिन जो करना है। और लॉगिन जो कैसे करना है, पासवर्ड डाल के, ईमेल डाल के, उसके बाद कैप्चा डाल के, उसके बाद यहाँ जो सबमिट का ऑप्शन है, तो सबमिट का ऑप्शन पे आप क्लिक कर देने से क्या होगा कि आपका लॉगिन जो हो जाएगा। लेकिन अब जब रेगुलर वाला फॉर्म फिलअप कर रहा था और करके साथ में डायरेक्ट कंटिन्यू आप बैक का फॉर्म फिलअप करने वाला है, ऐसे होने से अब आराम से अंदर से लॉगिन करने का ज़रूरी नहीं है। अंदर से डायरेक्टली आप रेगुलर वाला वाला कंप्लीट करके उसके बाद फिर से कंटिन्यू कर सकते हैं बैक पेपर। जैसे कि ये जो इंटरफेस आ रहा है, तो आप जो रेगुलर वाला कंप्लीट करने के बाद भी ये इंटरफेस जो आता है, तो यहाँ से डायरेक्ट आप सिलेक्ट करके आप बैक पेपर को शुरू कर सकते हैं। तो एक चीज़ बताना चाहूँगा, एक्चुअली मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा नहीं था। उसके बाद आ, मुझे लगा था कि ये वीडियो ज़रूरी नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी फॉर्म फिलअप कैसे करना है वो बना चुका है। तो फिर भी इतना सारा Messages जो आया है, कुछ दोस्तों ने रिक्वेस्ट किया, तो उसके कारण मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया है। तो कुछ लोगों को माफ़ी चाहूँगा जिसका ऑलरेडी बैक पेपर भरा चुका है और जिसको हेल्प नहीं मिला है मुझसे या फिर मेरा इस वीडियो से। उसके बाद जो अभी तक नहीं भरा है उसके लिए ये हेल्पफुल होने वाला है, तो आप इसको लास्ट तक देख लीजिए, उसके बाद अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। तो यहाँ पे बेसिक जो सिलेक्ट करना है वो सब आप रेगुलर वाला वीडियो पे देख ही चुका है, तो यहाँ पे वो सब सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कौन से सेमेस्टर जो कौन से सेमेस्टर का बैक पेपर अभी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं बोलने से, यहाँ आप देख सकते हैं सेकेंड, फोर्थ एंड सिक्स्थ, और first semester, third semester and fifth semester वो कब फिलअप करेगा बोलने से, वो जो नेक्स्ट सेशन पे उसका फॉर्म जो फिलअप होगा। उसके बाद एग्जाम मोड पे आपको क्या करना है, बैक पेपर का कर रहे हैं तो बैक पेपर ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है, और कर लेने के बाद आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो सबमिट पे क्लिक कर देगा तो आपका नेक्स्ट पेज पे प्रोसीड हो जाएगा। तो नेक्स्ट पेज क्या होगा बोलने से, वो जो एप्लीकेशन फॉर्म भराने का वो पेज जो ओपन होगा, तो वो जो आप देखा ही होगा रेगुलर वाला में भी। तो मैं यहाँ पे आ, कुछ बंद करेगा स्क्रीन को, क्योंकि कुछ सिक्योरिटी के लिए, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के लिए बंद करूँगा। लेकिन यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जितना है उसको आप देख के भरा लो, उसको हम ये बंद कर रहे हैं। लेकिन उसमें जो कन्फ्यूजन पर्सन वाला को मैं आप लोगों को बताऊंगा, उसको आप देख लेना है, तो उसको मैं आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा। तो ये प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के कारण ये जो मैंने स्क्रीन को ऐसे बंद किया है, तो उसको माफ़ी चाहूँगा, वो आप आराम से कर लेगा उसको, तो एड्रेस वगैरह ही देना है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा subject papers offer for the examination. उसके बाद नीचे पे बॉक्स पे नंबर ऑफ़ पेपर्स, तो यहाँ पे क्या करना है कि क्लिक करेगा तो आपको कुछ नंबर्स नज़र आएगा। तो उसमें वो क्या है बोलने से आपका कितना बैक पेपर है नंबर से उसको सिलेक्ट करना है, एक है तो एक, दो है तो दो, और जितना नंबर सिलेक्ट करेगा उतना नीचे पे आपको ऐसे स्पेस आ जाएगा। तो उसका हिसाब से आप वहाँ पे सब्जेक्ट का नाम को मेंशन कर लेना है। और सब्जेक्ट का कोड ऐसे को देना है बोल के मैंडेटरी तो नहीं है, आप बस सब्जेक्ट का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद आप सेटिस्फेक्शन नहीं है तो, सेटिस्फाई नहीं है तो आप कोड वगैरह को भी प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके बाद उसको लिख लेने के बाद नीचे पे आप देख सकते हैं कि स्पेशल इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे भी आ, ये जो रेगुलर जब फॉर्म फिलअप कर रहा था उसमें भी ये स्पेशल इन्फॉर्मेशन था। तो उसमें मैंने मेंशन किया था कि अगर आपका बैक पेपर है तो आपको appearing simultaneously in lower examination इसको येस करना होता था। और येस करते ही वहाँ पे दो जगह आता था जहाँ पे आप बैक पेपर का उसका सब्जेक्ट ऐसे थोड़ा मेंशन करना होता था। तो यहाँ पे भी क्या करना है, अभी हम ये फोर्थ सेमेस्टर का बैक पेपर भरा रहा है, तो मान लो कि अभी हम फोर्थ सेमेस्टर का भरा रहे हैं और सेकंड पे भी और भी बैक है, ऐसे होने से आपको यहाँ पे फिर से वो appearing simultaneously in lower class examination उसको फिर से येस करना है। उसके बाद नीचे वाला have you appear in this examination earlier उसको भी येस करना है। तो मेरा जो भरा रहा है ये जो और बैक नहीं है तो यहाँ पे मैं ये लास्ट वाला ऑप्शन को येस करके ऊपर को नो कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन रोल नंबर और कौन सा ईयर पे वो बैक पेपर वाला सब्जेक्ट को एग्ज़ाम दिया था उसको डाल देना है। डालने के बाद ये नीचे पे particulars of the last examination pass. दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा दोस्तों ने आ, सवाल किया, क्वेश्चन किया, मैसेज किया और उसमें कंफ्यूजन है। एक चीज़ याद रखना है कि इनकेस आपका फॉर्म जो फोर्थ सेमेस्टर के लिए भरा रहा है तो यहाँ पे particulars of the last examination उसमें क्या करना है, थर्ड सेमेस्टर का डिटेल्स भर देना है। इनकेस आप सेकेंड सेमेस्टर का भरा रहा है तो आप फर्स्ट सेमेस्टर का डिटेल डाल देना है। इनकेस आप सिक्स सेमेस्टर का भरा रहा है तो अब यहाँ पे फिफ्थ सेमेस्टर का डिटेल डाल देना है। तो दोस्तों ऐसे करना है और यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन मत होना। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है, जैसे कि ईयर सेशन पे वहाँ पे आप जैसे कि 2019 एंड 20, 2020 एंड 21 ऐसे मत लिखो, उसमें बस 2020 है तो 20 लिखो, नाइनटीन है तो 19 ऐसे बस लिखो, उसके बाद अलग मत लिखो। और मार्क्स वो सब इतना मैंडेटरी नहीं है, आप उसमें टोटल मार्क को डालने से काफ़ी है, हर सब्जेक्ट का मार्क डालना ज़रूरी नहीं है। वो सब आप कर लीजिए, बेसिक चीज़ है। उसके बाद फ़ोटो वगैरह आप अपलोड कर लीजिए। उसके बाद नीचे पे सबमिट एंड प्रीव्यू पे क्लिक कर लेना और उसमें क्लिक कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट पेज पे लेके चला जाता है। और इस पेज पे आपको क्या मिलेगा बोलने से नीचे पे क्या मिलेगा, दो ऑप्शन मिलेगा, फाइनल सबमिट और एडिट। तो दोस्तों यहाँ पे आप अच्छा से जज कर लेना है। उसके बाद कुछ गलती हो गया, छोटा मोटा मिस्टेक हो गया, ऐसे होने से आप एडिट पे क्लिक करके आप उसमें एडिट कर सकते हैं। इनकेस आप फाइनल सबमिट कर देते हैं तो आपका एडिट का ऑप्शन दोबारा नहीं मिलेगा और आपको RGU को कांटेक्ट करना पड़ेगा। और RGU को कैसे कांटेक्ट करना है उसके ऊपर में भी मैंने वीडियो बना के रखा हुआ है, आप उसमें जाके देख सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अच्छा से जज कर लेने के बाद देख लेना कि आ, कुछ गलत है कि नहीं। तो मैं फाइनल सबमिट कर देता हूँ। तो फाइनल सबमिट कर लेने के बाद ये जो डिक्लेरेशन का पेज आता है तो I agree पे क्लिक करते ही ऐसे कुछ नज़र आएगा। तो यहाँ पे आप सबमिट एंड नेक्स्ट पेमेंट पे क्लिक करेगा। तो वहाँ पे क्लिक करेगा तो आपको कहाँ पे पहुँच जाएगा, कुछ ऐसे यहाँ पे आपका कितना पेमेंट करना है वो सब डिटेल जो यहाँ पे दिखाएगा। उसके बाद पे नाउ पे आपको क्लिक करना है और पे नाउ पे आप क्लिक करते ही आपको नेक्स्ट पेज पे लेके चला जाएगा। तो नेक्स्ट पेज पे उसमें होगा कि आप जो क्या से पेमेंट करना चाहते हैं, credit card, debit card, net banking, वो सब ऑप्शन आएगा। तो मैं डेबिट कार्ड से करेगा तो डेबिट कार्ड ऑप्शन को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो उसको सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे डिटेल भर लेना है आपको। तो मैं भर लूँगा अपना। तो आप खुद का डिटेल यहाँ पे यानी कि कार्ड का डिटेल भरना है। तो भर लेने के बाद आप प्रोसीड पे क्लिक कर देगा और प्रोसीड पे क्लिक करेगा तो ये जो जिस कार्ड को भरा है उसका बैंक में जो नंबर लिंक है उसमें ओटीपी चला जाएगा। तो ओटीपी को आपको इंटर करना होता है और ओटीपी को इंटर करके आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद ये जो आगे प्रोसेस होकर पेमेंट सेमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपका फॉर्म फिलअप कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों ऐसे ही है। और रेगुलर का जैसे मैंने वीडियो बनाया था, बताया था, उसका और बैक पेपर या फिर इम्प्रूवमेंट सबका सिमिलर है, बस एक एक चीज़ में आपको इधर उधर कर देना है, बस इतना ही है। उसके बाद उसके बाद दोस्तों जिन्होंने अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया है बैक पेपर का, उसके लिए हेल्पफुल होगा मैं विश्वास करूँगा। उसके बाद मैं सबसे विनती करूँगा कि प्यार देते रहिए। उसके बाद आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलते हैं नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.